Hello my friends, कैसे हैं आप? आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Education Guru पे। जैसा कि आप जानते हैं, हम B.Ed के रिगार्डिंग सभी अपडेट्स लेकर आपके पास में टाइमली आते रहते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक रहेगा 1 ईयर B.Ed. जैसा कि आप जानते हैं, आप हमसे सबसे ज्यादा कमेंट करते हैं कि 1 ईयर b.Ed का प्रोग्राम कब से स्टार्ट होगा, कौन कौन से स्टूडेंट इस प्रोग्राम में एडमिशन ले पाएंगे। तो ये सारी इंफॉर्मेशन हम आपको देंगे। सबसे बड़ी मेन इंफॉर्मेशन रहेगी कि सन 2023 में क्या ये प्रोग्राम स्टार्ट होना है या नहीं होना है, और अगर होगा तो कौन कौन से स्टूडेंट्स इसके अंदर एडमिशन ले पाएंगे। My friends, 2023 में पूरे चांसेस हैं कि 1 ईयर b.ed स्टार्ट हो जाए, लेकिन कौन कौन से स्टूडेंट्स इस 1 ईयर b.ed के प्रोग्राम में एडमिशन नहीं ले पाएंगे, ये जानकारी हम आपको सबसे पहले देते हैं। My friend, Jin students ने मास्टर डिग्री का कोर्स किया हुआ है, जिन्होंने कोई भी मास्टर डिग्री किया हुआ है, एमए किया हुआ है, एमकॉम किया हुआ है, एमएससी किया हुआ है, वो स्टूडेंट्स 1 ईयर b.ed में एडमिशन ले पाएंगे, बशर्ते उनका जो परसेंटेज क्राइटेरिया है वो फुलफिल होता हो। जिन भी स्टूडेंट्स ने अपना 3 इयर्स का कोर्स किया हुआ है, बीए किया हुआ है, बीकॉम किया हुआ है या बीएससी किया हुआ है, इसके बाद में अगर उन्होंने कोई भी मास्टर डिग्री का अपना कोर्स नहीं किया है तो उनके लिए क्या ऑप्शन रहेगा? या तो उनको पहले मास्टर डिग्री करनी पड़ेगी, उसके बाद में 1 साल की B.Ed वो लोग कर सकते हैं, या फिर उनके लिए B.Ed 2 साल की ही रहने वाली है। बहुत से स्टूडेंट्स ने ग्रेजुएशन करने के बाद में सन 2022 में सिर्फ इसलिए एडमिशन नहीं लिया कि हो सकता है 2023 में B.Ed 1 साल की हो जाए। उन ग्रेजुएट पास स्टूडेंट्स को नुकसान ही होने वाला है, because graduation के बाद में मास्टर डिग्री करने वालों के लिए ही 1 साल की B.Ed रहेगी। न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 में ये चीज क्लियर लिखी हुई है। स्टिल जैसे ही कोई न्यू गाइडलाइंस आती है B.Ed के रिगार्डिंग, 1 साल की B.Ed के रिगार्डिंग, तो हम आपको सबसे पहले अपडेट करेंगे। आशा करते हैं कि आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया होगा। B.Ed के रिगार्डिंग कोई भी इंफॉर्मेशन अगर आपको चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके भी अपना प्रश्न पूछ सकते हैं। एडमिशन 2023 का कब स्टार्ट होगा, अगला वीडियो हम इसके बारे में जरूर बनाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।